हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Prahlad यादव और target with Prahlad चैनल पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज का हमारा ये परसेंटेज में तीसरा वीडियो है और तीसरे वीडियो में हम प्रतिशत वृद्धि और कमी पर आधारित सवाल को देखेंगे। देखिए दोस्तों, प्रतिशत वृद्धि और कमी वाले जो सवाल होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। दोनों टाइप आज मैं क्लियर करा के जाऊंगा और इतना दावे के साथ कहता हूं कि अब इस प्रतिशत वृद्धि और कमी वाले सवाल को लगाने में कहीं से कोई भी समस्या नहीं होगी। आपको जो सूत्र दिया जाता है, जिस सूत्र से आप लगाओगे वो भी सूत्र रटने की आवश्यकता नहीं है। आइए हम पहले इनको देख लेते हैं कि ये दोनों टाइप हैं क्या। प्रतिशत वृद्धि और प्रतिशत कमी वाले जो प्रश्न होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। एक तो वो होता है जब वृद्धि दे करके, जब वृद्धि देकर कमी पूछे, कमी पूछे, तब हमारा सूत्र क्या लगेगा। अब देखिए यहाँ पर आपको यही ध्यान में रखना है, जो दिया जाएगा, जैसे यहाँ पर वृद्धि दिया है ना, वृद्धि दिया है तो वृद्धि का ही रोल रहेगा। जितने प्रतिशत की वृद्धि देगा उस प्रतिशत मान को ऊपर रखेंगे, वह प्रतिशत मान ऊपर रखा जाएगा। बटे वृद्धि दिया है तो 100 में वृद्धि का मतलब प्लस रहेगा, तो 100 प्लस प्रतिशत मान गुणे 100। इसी को आप फॉलो करिए, यानी जो दिया जाएगा उसी का रोल होगा और वह रोल कहाँ होगा, हर में होगा। वृद्धि देगा तो वृद्धि को हर में आप प्लस करोगे, अगर कमी देगा तो हर में आप माइनस करोगे, है ना। अगर अब यहाँ पर जब कमी देकर, कमी देकर वृद्धि पूछा जाए, पूछा जाए, देखिए अभी क्वेश्चन को मैं लेकर आऊँगा, लेकिन उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ये दोनों फार्मूले हमको सीख लेना, जान लेना बहुत ज़रूरी है। इनको रटना नहीं पड़ेगा, देखना नहीं पड़ेगा, अभी फटाफट क्वेश्चन लगते चले जाएंगे। जब कमी दे करके, जब दिया जाएगा कमी और पूछा जाएगा वृद्धि, तो जो दिया जाएगा उसी का रोल होगा, है ना। तो प्रतिशत, जितने प्रतिशत की कमी दिया जाएगा वह प्रतिशत मान ऊपर रहेगा और बटे में क्या रहेगा, 100। कमी दिया है तो इसके लिए माइनस प्रतिशत मान गुणे 100 होगा।
ये दोनों फार्मूले आपको ध्यान में रखना है और ये ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। वृद्धि दे करके कमी पूछा जाए, कमी दे करके वृद्धि पूछा जाए, तो जो दिया जाएगा उसी का हर में रोल होगा। यहाँ पर वृद्धि दिया है तो प्लस प्रतिशत मान रहेगा, यहाँ पर कमी दिया है तो माइनस प्रतिशत मान रहेगा। आइए चलिए हम अपने क्वेश्चन की ओर चलते हैं और क्वेश्चन को मैं पहले लिख लेता हूँ और तब उसको आपको अच्छे से समझाता हूँ। देखिए हमारा क्वेश्चन आ चुका है। यहाँ पर कहा है ए की आय बी की आय से तीस प्रतिशत अधिक है, यानी यहाँ पर अधिक दे करके तीस प्रतिशत अधिक देकर दिया गया है तो बी की आय ए की आय से कितना प्रतिशत कम है, यानी कमी पूछा जा रहा है। प्रतिशत वृद्धि दे करके प्रतिशत कमी पूछा गया है, तो जब वृद्धि दे करके कमी पूछा जाए तो इसी फार्मूले को हमें फॉलो करना है। और आप जानते हो रटना नहीं है आपको, प्रतिशत मान रहेगा, अगर वृद्धि है तो हर में सौ प्लस वृद्धि रहेगा, अगर कमी है, कमी दिया गया है और अधिकता पूछ रहा है तो प्रतिशत मान बटे सौ माइनस प्रतिशत कमी रहेगा, गुणे सौ रहेगा। तो अब इस फार्मूले को मैं मिटा देता हूँ, है ना। और देखिए अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, का मैं दो प्रोसेस बताऊंगा। अगर आपको ये फार्मूला नहीं याद है फिर भी आप इसको लगा सकते हो, कैसे लगा पाओगे, है ना, उसको भी मैं बताऊंगा। देखिए यहाँ पर ए की आय बी की आय से तीस प्रतिशत अधिक है, यानी अधिकता दे दिया है, यानी वृद्धि दे दिया है, है ना। तो बी की आय ए की आय से कितना प्रतिशत कम है, कमी पूछ रहा है, तो जो दिया गया है उसी का रोल होता है। तीस प्रतिशत अधिक दिया है, इसी का रोल है, तो प्रतिशत मान ऊपर रहेगा, तो प्रतिशत मान जब ऊपर रहेगा उसके बटे में सौ प्लस दिया जो गया है उसी का रोल होगा, तो तीस प्रतिशत अधिक दिया है तो प्लस प्रतिशत मान और यहाँ पर गुणे सौ होगा। अब सॉल्व कर दीजिए, प्रतिशत मान की जगह पर कितना है तीस, तीस बटे सौ प्लस तीस, यानी तीस बटे सौ प्लस तीस एक सौ तीस हो जाएगा, तो हो जाएगा तीस बटे एक सौ तीस गुणे सौ। सॉल्व कर दीजिए, एक एक शून्य कैंसिल हो गया, सौ का तीन से गुणा करेंगे हो जाएगा तीन सौ बटे तेरह। अब ये तेरह दूना छब्बीस, चार बचा चालीस, तेरह तिया उनतालीस, एक बच गया तेरह से, तो तेईस सही एक बटा तेरह, ये आपका उत्तर आ जाएगा। अब देखिए दोस्तों, अगर इसे हम फार्मूले को नहीं लगाना चाहते हैं तब कैसे लगाएंगे। अगर हम फार्मूले को नहीं लगाना चाहते हैं, देखिए इसमें कितना आया, तेईस से एक बटा तेरह आ चुका है। अगर हम फार्मूले को नहीं लगाते हैं तो कैसे आएगा, इसको पहले आप अच्छे से समझिए, तब उसके बाद इससे भी शार्ट, शायद इससे भी शार्ट वो लग जाएगा, लेकिन वहाँ पर थोड़ा सा दिमाग दौड़ाना पड़ेगा।
यहाँ पर कहा है ए की आय बी की आय से तीस प्रतिशत अधिक है, तो ए और बी ये दो लोग हैं, तो ए की आय कैसी है, बी की आय से तीस परसेंट अधिक है, तो बी की आय जितनी रहेगी मान लेते हैं सौ रहेगी, तो इससे तीस परसेंट अधिक ये कितना हो जाएगा, एक सौ तीस परसेंट अधिक रहेगा, तो एक सौ तीस हो जाएगा ना। अब देखिए ये तो बताया गया, यहाँ तक तो बताया गया है ना। अब पूछ क्या रहा है, बी की आय ए की आय से कितना प्रतिशत कम है। देखिए पिछला वीडियो अगर हमने दे, हमारा देखा है तो वहाँ पर मैंने लेक्चर में उसको बहुत अच्छे से बताया है, जो यहाँ पर मैं समझाने जा रहा हूँ। बी की आय ए की आय से कितना प्रतिशत कम है, यानी बी की आय का प्र, बी की आय का प्रतिशत कमी पूछ रहा है, है ना। बी की आय के कमी का प्रतिशत पूछ रहा है, बी के आय के कमी का प्रतिशत पूछ रहा है किसके सापेक्ष, ए के सापेक्ष, है ना। तो बी के आय की कमी कितनी है, तो बी के आय की कमी देखिए ए तीस है, एक सौ तीस है और ये सौ ही है, तो बी के आय की कमी कितनी है, तीस, है ना। बट जो जो पूछा जा, जाएगा उसको अंश में रखेंगे और जिसके सापेक्ष पूछा जाएगा उसको हर में रखेंगे। किसके सापेक्ष पूछ रहा है, ए की आय से कितना प्रतिशत कम है, यानी ए के सापेक्ष, तो ए की आय कितनी है, एक सौ तीस है। अब बटे में क्या रहेगा, एक सौ तीस रहेगा और यहाँ पर गुणे सौ कर दीजिए, सॉल्व कर लीजिए इसको, है ना। इसको कैंसिल करेंगे तो देखिए अब ये एक शून्य एक शून्य कैंसिल हो गया, सौ का तीन से गुणा ये हो जाएगा तीन सौ बटे तेरह, तेरह ती दूना छब्बीस, चार बचा चालीस, तेरह तीन उनतालीस, एक बच गया तेरह से तेईस से एक बटा तेरह इसमें भी आएगा। तो इसको लगा सकते हैं आप, बहुत ही शॉर्ट प्रोसेस है, इसको भी लगा सकते हैं, लेकिन इस प्रोसेस को अगर समझना है तो पिछला दो वीडियो आपको देखना पड़ेगा, तभी आप इसको लगा पाओगे, है ना। चलिए अब हम अपने दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं और दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए हमारा दूसरा क्वेश्चन आ चुका है। यहाँ पर कह रखा है दाल का मूल्य 25 परसेंट बढ़ गया तो किसी गृहिणी को खपत कितना प्रतिशत कम करना चाहिए कि खर्च पूर्ववत यानी अपरिवर्तित रहे। तो दाल का मूल्य 25 परसेंट बढ़ गया है ना, तो प्रतिशत वृद्धि दिया गया है और देखिए क्वेश्चन में कहा है कितना प्रतिशत कम करना चाहिए, यानी कमी पूछ रहा है। जब वृद्धि दिया गया है तो वृद्धि का ही रोल रहेगा प्रतिशत मान। या अब देखिए प्रतिशत मान कितना है, पच्चीस है, बटे सौ प्लस पच्चीस एक सौ पच्चीस हो जाएगा, गुणे कितना हो जाएगा सौ। बस इतना ही सॉल्व करना है आपको। पच्चीस इक्यानवे पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पाँच से इसको डिवाइड कर दो, पाँच दूना दस, बीस परसेंट आपका क्या आएगा, इसका सही जवाब आएगा। चलिए अब अपने तीसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं और तीसरा क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है।
तीसरा क्वेश्चन कह रहा है, किसी आयत की लंबाई को 25 परसेंट बढ़ा दिया गया तो चौड़ाई कितने प्रतिशत कम कर दें। यानी लंबाई को 25 परसेंट बढ़ाया गया, यानी वृद्धि दे रहा है तो चौड़ाई कितने प्रतिशत कम करें, तो कमी पूछ रहा है। तो वृद्धि दिया है तो वृद्धि का ही रोल रहेगा। तो देखिए 25 परसेंट बढ़ा दिया गया तो जैसे पहला, इसके पहले वाला क्वेश्चन लगा था वैसे ही लगेगा, पच्चीस बटे एक सौ, पच्चीस गुणे सौ, इसको भी सॉल्व करोगे पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पाँच दूना दस, बीस परसेंट इसमें भी आएगा, है ना। अब चलिए प्रतिशत कमी वाले टाइप को हम देख लेते हैं। जब कमी दे करके वृद्धि पूछेगा, देखिए कह रहा है चावल के मूल्य में पंद्रह परसेंट कमी हो जाने पर गृहिणी को खपत कितना परसेंट बढ़ाना चाहिए कि खर्च पूर्ववत रहे। अब इसमें क्या है, कह रहा है मूल्य में पंद्रह परसेंट कमी, यानी कमी दिया गया है, है ना, और गृहिणी को खपत कितना परसेंट बढ़ाना चाहिए, यानी कमी दे करके वृद्धि पूछ रहा है, तो दिया क्या गया, कमी, तो कमी का ही रोल होगा। तो फार्मूला क्या लगेगा, प्रतिशत मान बटे सौ, प्रतिशत कमी दिया है ना, तो कमी दिया है तो माइनस प्रतिशत मान, इसी फार्मूले पर हम इसको लगाएंगे। अब देखिए पंद्रह प्रतिशत की बात की गई है तो पंद्रह प्रतिशत मान पंद्रह हो जाएगा बटे सौ माइनस पंद्रह गुणे कितना, सौ। सॉल्व आउट कर लीजिए। अब देखिए सौ माइनस पंद्रह ये तो पचासी हो जाएगा, तो हम इसको हटा देते हैं, इसको इसकी जगह पर पचासी डायरेक्ट रखते हैं। अब इसको सॉल्व करिए, पाँच तीन पंद्रह और पाँच इक्यानवे पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, सौ का तीन से गुणा करेंगे हो जाएगा कितना, तीन सौ बटे सत्रह। अब ये सत्रह इक्यानवे सत्रह और बचा कितना, तेरह, एक सौ तीस हो जाएगा और सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस बचा कितना, ग्यारह बच गया सत्रह से, तो सत्रह से ही ग्यारह बटे सत्रह ये क्या हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा। अब चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में दे रखा है राम की आय श्याम की आय से चालीस परसेंट कम है, यानी प्रतिशत कमी दे दिया। श्याम की आय राम की आय से कितना प्रतिशत अधिक है, ये प्रतिशत वृद्धि को पूछ रहा है। अब कमी दिया है तो देखिए चालीस बटे सौ माइनस चालीस कितना हो जाएगा, साठ गुणे सौ। सॉल्व कर लीजिए, दो दूना चार, दो तीन छः, ये सौ का दो से गुणा हो जाएगा, दो सौ बटे तीन हो जाएगा, तीन छः अट्ठारह, तीन छः अट्ठारह और दो बच गया तीन से, छाछठ सही दो बटा तीन परसेंट इसका क्या हो जाएगा, उत्तर आएगा, है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रखा है एक पंखा विक्रेता पंखे के मूल्य में 20 परसेंट कमी करता है। देखिए 20 परसेंट कमी दे दिया है ना, तो खरीदार कितने परसेंट बढ़े कि उसकी आय अपरिवर्तित रहे। अब यहाँ पर कितने परसेंट बढ़े ये पूछ रहा है, तो प्रतिशत कमी दे करके वृद्धि पूछ रहा है, तो प्रतिशत मान कितना है, 20 है, तो 20 बटे प्रतिशत कमी दिया है ना, तो कमी का ही रोल होगा, यानी 100 माइनस कमी हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, 20 परसेंट है तो 20 नीचे से घट जाएगा, 100 माइनस बीस अस्सी हो गया और 100। ये सॉल्व कर लीजिए, दो कन्नम दो, दो दूना दो चौके आठ, है ना। अब इसको डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा, पच्चीस परसेंट इसका जवाब हो जाएगा। अब चलिए अपने लास्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए लास्ट क्वेश्चन क्या है, एक त्रिभुज की ऊंचाई साठ परसेंट कम कर दिया गया, तो त्रिभुज के आधार को कितना परसेंट बढ़ाना पड़ेगा ताकि उसका क्षेत्रफल अपरिवर्तित रहे। तो साठ परसेंट दिया गया है, वो क्या है, कमी है। जब कमी दिया है तो कमी का रोल होगा हर में साठ बटे सौ माइनस साठ चालीस होगा गुणे सौ। सॉल्व कर दीजिए। अब देखिए दो दूना चार, दो तीन छः, और दो से इसको डिवाइड करेंगे, दो से ये पचास बार में पचास तीन डेढ़ सौ, एक सौ पचास परसेंट इसका जवाब हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन लगाने का जो प्रोसेस है वो बहुत आसान है, बस आपको समझने की आवश्यकता है। शुरुआत में हम थोड़ा सा टाइम लिए थे और उसको आप ना हो तो रिपीट करके पुनः देख लीजिए, निश्चित रूप से आप भी बहुत जल्दी जल्दी इन सभी क्वेश्चन को लगाएंगे। आज के लिए बस इतना ही। अगर हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अगले दिन आप लोगों से एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ पुनः मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।